बाजपा के धर्मशाला से विधाय की उमीदवार राकेश चोधरी ने गुरुवार को अपना नामानकन पत्र दाखिल किया। बाजपा महिला मोर्चा की जिला अध्यक्ष रंजू रस्तोगी जिला कार्यले प्रभारी राकेश चोधरी जिला स्योजक खेल अंकुष भी विशेश रूप से मौजूद रहें। उन लोगों को भी मना कर मिला कर एक साथ चलेंगे। उन्होंने का कि धर्मशला का विजन डोक्यूमेंट बन गया है जिसके अधार पर चुनाव लड़ेंगे। बाशपा मंडल द्वारा किये जा रहें विरोध को लेकर राकेश चोधरी ने कहा कि कुछ लोग उनसे जरूर नराज चल रहे हैं लेकिन उन लोगों की क्या समस्या है इसको बैट कर सुलजाया जाएगा। और अगामी विधानसवत चुनावों में सब को साथ लेकर चलेंगे। और निश्चित रूप से भाजपा एक वार फिर से सत्ता में आएगी। पर चणीन के रूप में देखना जाएगा है हमारे लीए चुनोटी है और उनके विष्वास पर ख़रा उतारना हमारे लिए यह वी एक च्ञ्वत चुनोत metropolitan के जहां पर हर एक आदमी की इच्छा होती ही, पहुंचना वहां पहुंचे हैं, और इसके पीछे समसे बड़ी बात यही है, कि जो हमारा एक लगातार लोगों के बीच संबाद रहा है, लोगों के साथ मिलना जुनना रहा है, लोगों का जो असीर बात प्यार रहा है, उनके सु सब लोगों का शिरृदा में मिला है, यहां बात सुनिये, नॉमिनेशन μέ原因 हो चुका है, और मंडला हमारे साथ हैं। और मैना कोला है, मंडल के साथ परिवर है, यह बहुत बड़ा परिवार है। बहुत सारे मंडल के पतधीकारी हमारे साथ खड़े। तो सारे रोग हमारे साथ हैं होता है मैंने ये बोला होता है कई वार चोटी मुटी मुटी मनमठाब होती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि परिवार को छोड़के चल जाए अच्छी अब नोमिनेशन फाइल किया और मुद्दे बहुत सारे धर्मसाला में पारसमाबनेय का और मुद्दों के उपर ही चुनाव कंटेस्ट किया जाएगा और बहुत जल्दी हम अपने यहां से बिजन डॉकुमेंट भी हम बिट्रोल करेंगे उसमें हमारे क्या मुद्दी है धर्मसाला के अंदर क्या रहने वाला क्या प्राथमिक्ता है हमारी वो सारा कुछ सामने आग करें और यूटिव चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेर जरूर करें वोशन जूलर्ज अनमोल रिष्टों के लिए